सामान्य अध्ययन की विशेष यात्रा यानी Gs journey. बहुत बहुत स्वागत करते हैं Gs journey में आपका और आभार भी प्रकट करते हैं कि हमारे इस छोटे परंतु बहुत लंबे सफर में आपने हमारे साथ शानदार ढंग से यात्रा आरंभ किया। अपेक्षा है हमारे साथ साथ आपकी जो यात्रा है यह आपको आनंदकारी होने के साथ साथ सूचनात्मक, आनंदकारी और आपकी परीक्षा की तैयारी में बहुत बहुत मददगार सिद्ध होगा। सौरमंडल में हम हैं थे और सौरमंडल के परिवार की चर्चा हो रही थी, परिवार के मुखिया की चर्चा हुई, परिवार के आठ सदस्य की चर्चा हुई। आज हम जिस सदस्य की चर्चा करेंगे उससे पहले एक सवाल आपसे जानना चाहते हैं, यानी एक उत्तर जानेंगे, एक सवाल करते हैं आपसे। क्या आप जानते हैं सौरमंडल का वह कौन सा ग्रह है जिस है और जिसको सदस्यता उसकी खत्म हो गई, यानी अब यह कह सकते हैं कि ग्रह था, कुछ दिन पहले तक उसको ग्रह माना जाता था। जब वो ग्रह था तो ग्रह के समय में उसकी जो अवधि थी वह 1930 ईस्वी से लेकर के 2006 ईस्वी तक थी। तो हम समझते हैं आपको उसका उत्तर मिल गया होगा। हम उसे हिंदी में मृतों का देवता यम कहते हैं, कभी-कभी धन के देवता, धन का खजांची, धन का खजाना जिसके पास होता है उस अर्थात कुबेर, कुबेर भी कहते हैं, यम के नाम से जानते हैं, कुबेर के नाम से जानते हैं। अंग्रेजी में लैटिन वर्ड्स जो उसके लिए था वो प्लूटो था और अब वह ग्रह नहीं है, उसे प्लूटॉइड की श्रेणी में रख दिया गया है। हम एक नज़र उसी प्लूटो पर डालते हैं जो अब ग्रह नहीं है। ये था सौर मंडल का नौवां ग्रह। अब नहीं ध्यान से देख लें, नौवां ग्रह को कभी था और क्यों ग्रह नहीं है। ग्रह की परिभाषा एक नए सिरे से अंतर्राष्ट्रीय खगोल शास्त्रियों के संघ ने दिया और उस परिभाषा के अनुसार इनको दूसरे के परिक्रमा क्षेत्र जो था, नहीं दूसरे का जो कक्ष था उसके काटने के आरोप में इनको ग्रह की श्रेणी से हटा दिया गया। और जब इन्हें ग्रह की श्रेणी से हटाया गया तो इनके और इस इनके जैसे जो दूसरे ग्रह थे उनको एक स्पेशल नाम दिया गया 2008 ईस्वी में, जिसका नाम पड़ा प्लूटॉइड। तो हम एक नजर डालेंगे प्लूटॉइड पर, लेकिन उससे पहले एक बार फिर से देख लेते हैं SolarSystem में इनकी स्थिति कहाँ थी। हाँ, अर्थात ये सबसे छोटा सबसे दूर ग्रह कभी था, परंतु इसके चले जाने के बाद सबसे दूर नेपच्यून हो गया और सबसे छोटा बुध हो गया है। तो हम थोड़ी सी चर्चा इसकी करते हैं प्लूटॉइड की, और इसके साथ हमारा सौर मंडल परिवार का जो हमारा सफर था वो समाप्त होगा। और हम एक नजर में अगले वीडियो में जब हम आएंगे तो एक नजर में हम देखेंगे किसको, एक नजर में हम देखेंगे पूरे के पूरे सौर मंडल के परिवार को। इससे पहले थोड़ा सा नजर डालते हैं किस पर, आ, यम पर। देखिए यम की खोज हुई थी फरवरी 1930 ईस्वी में। यम की खोज फरवरी 1930 में, अर्थात प्लूटो की खोज फरवरी 1930 में हुई। अमेरिका के वेधशाला से इसकी खोज हुई थी डब्ल्यू टॉम बॉग के द्वारा। ध्यान में रखेंगे, डब्ल्यू टॉम बॉग अमेरिकन वेधशाला से इसकी खोज किए और 1930 ईस्वी से लेकर 24 अगस्त 2006 ईस्वी तक यह ग्रह की श्रेणी में बना हुआ था। बाद में हम्म, इसको ग्रह की श्रेणी से हटा दिया गया। प्लूटो पर एक ख्याल आता है, भगवान कृष्ण का संदेशा लेकर के उनके एक मित्र पहुंचे उद्धव। कहाँ पहुंचे थे? तो गोकुल पहुंचते हैं। गोकुल से जब उनकी विदा होने की बात आई थी तो गोकुल में गोपियों ने कृष्ण के लिए संदेशा भेजा था। इसको थोड़ा अलंकार में देखेंगे। वेद यानी गोपी कहती है, वेद नक्षत्र ग्रह योग किए, ग्रह योग किए, अर्ध किए तज पिए, अर्ध किए तज पिए। यानी भगवान कृष्ण की याद में गोपी कहती है कि हमारी दशा कैसी है। इसको थोड़ा सा समझेंगे, अलंकार किस प्रकार का है कि हे उद्धव जाकर के कृष्ण से कहना, क्या कहना, तो उनके वियोग में मेरे पास एकमात्र रास्ता बच गया है, वेद नक्षत्र ग्रह योग किए। वेद कितने माने गए हैं? वेद हैं कितने? तो चार वेद हैं, चार। नक्षत्र कितने हैं? तो नक्षत्र हैं सत्ताईस। ग्रह कितने थे? थे शब्द की बात हम इसलिए कह रहे हैं, अब से नहीं जोड़ना है, जब पहले था तब से जोड़ना है। अब इन चारों को जोड़ दें आप, तीन सॉरी तीनों को जोड़ दें, यानी वेद को जोड़ दें, नक्षत्र को जोड़ दें, ग्रह को जोड़ दें, कितने हो रहे हैं? चालीस। चालीस हो गए। अर्ध किए यानी चालीस का आधा कर लीजिए, दो, बीस। अर्ध किए तज पिए यानी बीस पी लेना। अर्थात कृष्ण के वियोग में गोपी कहती है कि मेरे जीवन का एकमात्र अब रास्ता बच गया है और वह रास्ता है कि मैं अपना जीवन खत्म कर लूं। और इसके लिए करूं क्या?
तो वेद नक्षत्र ग्रह को जोड़ कर। लेकिन आज अब जब ग्रह की संख्या अब अगर हटा देंगे, नौ से हटाकर आठ कर देंगे, तब ये अगर अलंकार की बात की जाएगी तो फेलियर हो जाता है। तो ये कुछ ऐसी बात थी जो अलंकार की चर्चा हुई, हमने आपके साथ साझा किया। एक नजर डालिए प्लूटो पर, प्लूटो अर्थात यम पर। सूर्य से इसकी औसत दूरी उनचालीस दशमलव तीन पांच खगोलीय इकाई, उनचालीस दशमलव तीन पांच खगोलीय इकाई, लगभग उनसठ सौ तेरह मिलियन किलोमीटर। थोड़ा एक हमने एक देखा है कक्ष को, देखिए ये सूर्य है और ये जो लाल वाला कक्ष है वो नेपच्यून का है और ब्लू से जो है वो है प्लूटो का। अब देख रहे हैं कि अगर यहाँ प्लूटो हो और यहाँ नेपच्यून हो, यानी यहाँ एन नेपच्यून और यहाँ पी प्लूटो, तो अब आप सूर्य से किसको दूर देख रहे हैं? नेपच्यून को। अपने दो सौ अड़तालीस दशमलव छह वर्षों में जो ये सूर्य के चारों तरफ चक्कर काटता रहा, तो उस समय ध्यान में रखना है, उस समय 20 साल ऐसा होता था। कितने वर्ष? 20 वर्ष, यानी इस लंबे अवधि में 20 वर्ष ऐसा होता था कि नेपच्यून सूर्य से दूर रहता था और प्लूटो सूर्य के, यानी दूरी के अनुसार देखा जाए तो दूसरा सबसे दूर ग्रह हो जाता था। सबसे निकट का, सबसे दूर का ग्रह कौन हो जाता था? नेपच्यून। यानी दो सौ अड़तालीस दशमलव छह वर्षों में, दो सौ अड़तालीस दशमलव छह वर्षों में कौन? दो सौ बीस, दो सौ अट्ठाईस वर्ष, दो सौ अट्ठाईस वर्ष कौन रहता था दूर? प्लूटो सबसे दूर। और 20 वर्ष कौन दूर रहता था? नेपच्यून। अब थोड़ा देखेंगे काल, उन्नीस सौ उन्यासी ईस्वी से लेकर, ध्यान में रखना, उन्नीस सौ उन्यासी से उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी तक जब जनरल नॉलेज की किताब पढ़ाई जाती थी तो उस समय एक बात बताया जाता था कि सबसे दूर ग्रह कौन है। ये बड़ा अजीब सा प्रश्न होता था। उन्नीस सौ उन्यासी से उन्नीस सौ निन्यानवे तक दूर ग्रह कौन था? नेपच्यून था। तब सौरमंडल में नौ ग्रह की बात होती थी और कहा जाता था बच्चों को नौ ग्रह हैं जिसमें सबसे दूर प्लूटो है यानी यम है, परंतु 20 वर्ष ऐसे होते हैं जिसमें नेपच्यून आगे रहता है, यानी कि सबसे दूर रहता है। परंतु ये इस ये जो इसका आ, कहने का अभिप्राय, ये जो इतना दूर जो कक्ष काट रहा है, इसी के कारण 2006 में जब एक नई परिभाषा गढ़ी गई और परिभाषा बताया गया, ग्रह वह आकाशीय पिंड है जो किसी तारा की परिक्रमा करते वक्त अपने पथ पर ही, अपने कक्ष में परिक्रमा करते हुए किसी दूसरे के कक्ष को नहीं काटे, यानी नहीं काटता है। इस कारण से ही इसको हटा दिया गया। अब इसको जब हटाया गया तो एक स्पेशल नाम दिया गया प्लूटॉइड। प्लूटॉइड नाम इसको दिया गया है कब से?
2008 ईस्वी से। पूछा जाएगा 2008 ईस्वी प्लूटॉइड की कल्पना कब से की गई? 2008 से। 6 से 8 दो साल तक अपना परिवार ढूंढ रहा था, अपने लिए घर ढूंढ रहा था। दो साल बाद इनको एक घर मिल गया प्लूटॉइड के नाम से। और एक प्लूटॉइड के में दो सदस्य हैं। इसकी श्रेणी में वर्तमान में कितने सदस्य हैं? दो। एक तो प्लूटो है और दूसरा है एरिस। देखिए, इसके बाद इसका कक्षीय गति चार दशमलव सात किलोमीटर पर सेकंड है। द्रव्यमान पृथ्वी की तुलना में काफी कम है, हम्म, बहुत छोटा भी था और द्रव्यमान भी कम था। द्रव्यमान कम होने के कारण इस पर जो पलायन वेग है वो सबसे कम है। यानी धरती पर से किसी वस्तु को फेंकना हो तो ग्यारह दशमलव दो किलोमीटर पर सेकंड से फेंकिए तब बाहर जाएगा। लेकिन यहाँ से क्या है कि इनको, इन पर से अगर किसी वस्तु को अगर आप एक किलोमीटर पर सेकंड की गति से भी अगर आप उछाल देंगे, यानी एक किलोमीटर पर सेकंड की गति अगर आपने दे दी आप, तो यह अपने यानी प्लूटो के गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र से बाहर चले जाते थे। तापमान माइनस चालीस केल्विन, सबसे स्वाभाविक है, सबसे दूर है, ध्यान में रखना है, माइनस चालीस केल्विन है सबसे दूर होने के कारण। घनत्व न्यूनतम घनत्व वाला है, ग्रह है, अब ग्रह कहिएगा नहीं, यह न्यूनतम घनत्व वाला ग्रह था, है ना कह करके अब क्या करेंगे, था। कब तक था? 2006 तक था। इसके भी तीन उपग्रह, तीन चंद्रमा की खोज की गई, सेरॉन, निक्स और हाइड्रा, तीन इसके हैं और इसका ग्रह का दर्जा समाप्त हो गया 24 अगस्त 2006 को। सौरमंडल के परिवार की कहानी और उसके उस सदस्य की भी कहानी आ, आ, हमने इस अपने यात्रा में कही आपसे साझा किया, जो 2006 तक उसके परिवार का सदस्य था, अब नहीं है। आ, इसके बाद हम एक अगला वीडियो जब आपके साथ साझा करेंगे तो पूरा जो हमने 10 से या 11 वीडियो जो इसका देखा है तो उसका एक निचोड़, एक ताकि आप एक ही नज़र में सौरमंडल का पूरा जान लें, इसके साथ हम आपके बीच में होंगे। और साथ-साथ एक आग्रह भी करते हैं, बहुत जल्द हम आपके बीच में भारत की राजव्यवस्था के साथ भी उपस्थित होंगे और एसआई स्पेशल हमारा टेस्ट सीरीज इसी चैनल पे आपके बीच में उपस्थित, आपके बीच में आएगा। जब हम एक अभी फिलहाल सप्ताह में एक टेस्ट के साथ होंगे और उसके संपूर्ण सॉल्यूशंस। और एक निवेदन मैं आपसे करना चाहूंगा, कई बार क्या होता है कि विद्यार्थी टेस्ट की संख्या बहुत देते हैं, यानी बहुत टेस्ट देते हैं, लेकिन टेस्ट पेपर पर डिस्कशन कम करते हैं। टेस्ट पेपर पर एक क्वेश्चन का उत्तर यही क्यों है, इस पर चर्चा कम करते हैं, इस पर विचार कम करते हैं। तो इस संदर्भ में मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, आप सेलेक्टेड कम संख्या में ही सही आप टेस्ट दें या टेस्ट सीरीज में कम संख्या में टेस्ट हो, परंतु विश्लेषण पूर्ण हो। जिस उत्तर को हम जानते हैं इसका उत्तर यह होगा, तो ये भी जानना चाहिए इसका उत्तर दूसरा, तीसरा, चौथा क्यों नहीं होगा। तो इस अपेक्षा के साथ कि हम आ, हमारा जो special SI special test series होंगे उसमें हम विश्लेषणात्मक आपके बीच में उपस्थित होंगे और आप हमारा सहयोग करेंगे। हमारा हमारे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।